आइए हम लोग अगला टाइप का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक ठेकेदार ने बासठ दिन में किसी कार्य को पूरा करने का ठेका लिया। उसने बत्तीस व्यक्ति कार्य पर लगाया, परंतु तीस दिन में एक तिहाई का ही कार्य हो पाया। अब उसे कितने और व्यक्ति लगाना चाहिए जिससे कि शेष काम समय पर पूरा हो जाए। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं। यहाँ दिया है बत्तीस व्यक्ति, यह इसमें यही सूत्र हम यूज करेंगे, M one D one H one बटे डब्लू वन बराबर लिखेंगे M two D two H two बटे डब्लू टू। इसी सूत्र का यूज करके इसको सॉल्व करेंगे। देखिए दिया है कि यहाँ बासठ दिन में पूरा कार्य हो जाता है, तो यहाँ दिए पहले देखिए बत्तीस व्यक्ति, तो यहाँ लिखेंगे बत्तीस, यम का मान दिया है, एम वन का मान बत्तीस दिया है। उसके बाद लिखेंगे बत्तीस गुणे तीस दिन में गुणे तीस हो जाएगा बटे एक तिहाई कार्य हो जाता है, मतलब एक बटे तीन यहाँ लिख लेंगे डब्लू वन का मान बराबर। फिर देखिए दिया है कुल बासठ दिन में काम हो जाता है, तो यहाँ देखिए उसने कितने कितने और व्यक्ति लगाना चाहिए। अब यहाँ तो देखिए बत्तीस व्यक्ति लग चुके हैं, तो कह रहे हैं कितने और व्यक्ति लगाना चाहिए, तो साठ में से बासठ में से अगर हम घटाएंगे, देखिए यहाँ देखिए कह रहा है कि अब उसने कितने और व्यक्ति लगाना चाहिए। पहले कितने व्यक्ति थे, बत्तीस, तो यहाँ लिख लेंगे बत्तीस, मान लो एक्स व्यक्ति और लगाते हैं, और टोटल कितने दिन बचे हैं कुल, देखिए यहाँ पे तीस दिन इधर लग चुके हैं, तो इधर कितने दिन बचे हैं अभी बत्तीस दिन बचे हैं, और शेष काम कितना बचा है, एक तिहाई हो गया है, तो यहाँ बचा कितना, दो तिहाई, दो तिहाई कार्य बचा है। ठीक है, देखिए तीन से तीन कट गया, ये हो गया। अब देखिए दो का इधर गुणा कर देंगे, तो देखो हम बत्तीस बत्तीस से काट देंगे, बत्तीस से कम बत्तीस, बत्तीस ये कट गया, ठीक, एक हो गया। इधर गुणा कर देंगे, तीस दूना इधर गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा साठ, या इधर लिखेंगे देखो बत्तीस प्लस यक्स, बत्तीस प्लस यक्स बराबर हो जाएगा तीस दूना साठ, ये हो गया। अब देखिए एक्स बराबर हो जाएगा साठ माइनस बत्तीस, अब साठ में से बत्तीस घटाएंगे तो हो जाएगा आपका एक्स बराबर लिखेंगे एक्स बराबर दस में से दो गया आठ बचा, यहाँ पाँच, पाँच में से तीन गया दो, अट्ठाईस व्यक्ति और लगाना पड़ेगा इनको। ठीक, अट्ठाईस जो आया है ना यही आपका उत्तर है। इस प्रकार से पहला क्वेश्चन सॉल्व होता है। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि सुधीर ने तीस दिन में एक कार्य को पूरा करने का ठेका लिया। उसने कार्य पर चार सौ मजदूर लगाया जो नौ घंटे प्रतिदिन कार्य करके दस दिन में एक चौथाई कार्य कर सके। अब शेष कार्य समय पर पूरा करने के लिए वह कितने मजदूर और लगाएगा कि सब आठ आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करके समय पर कार्य संपन्न कर दें। तो देखिए इसको सॉल्व करेंगे।
देखिए यहाँ दिया है चार सौ मजदूर, तो यहाँ लिखेंगे हम चार सौ, चार सौ एम वन का मान दिया है चार सौ गुणे दिन दिया है दस, तो डी लिखे, डी वन का मान लिखेंगे दस, और एच वन का मान दिया है नौ, तो एच वन का मान नौ लिख लेंगे, बटे डब्लू वन का मान दिया है एक चौथाई कार्य, तो यहाँ लिखेंगे एक चौथाई, बराबर करके लिखेंगे। अब देखिए एक चौथाई कार्य कर सके। अब शेष कार्य समय पर पूरा करने के लिए वह कितने मजदूर और लगाए। देखिए चार सौ मजदूर तो पहले से हैं, तो यहाँ हम लिखेंगे चार सौ एम टू का मान प्लस एक्स, चार ये पूरा जो है एम टू का मान है चार सौ प्लस एक्स, ठीक है। चार सौ प्लस एक्स मजदूर लगाएं। उसके बाद कह रहे हैं कि कितने मजदूर और लगाएं, आठ घंटे प्रतिदिन कार्य करें, तो मतलब कि एच वन का मान दे दिया है आठ, ठीक। <clears throat> देखिए यहाँ तो दस दिन काम हो गया है, कुल तीस दिन में करना है, तो यहाँ कितना बचा बीस दिन, ठीक, गुणे। उसके बाद फिर लिखेंगे ये आठ घंटे है ना, तो यहाँ लिखेंगे आठ घंटे और शेष कार्य देखिए एक चौथाई हो चुका है, तो एक घटा देंगे इसमें से तो हो जाएगा तीन चौथाई, तो यहाँ नीचे लिखेंगे तीन बटे चार, ठीक, तीन बटे चार। अब इसमें हम यक्स का मान निकाल लेंगे, यही आपका उत्तर हो जाएगा। देखिए चार चार से कट गया, बराबर किस तरफ है ये कट गया, तो अब देखिए तीन का इधर गुणा कर देंगे, तो इधर लिखेंगे हम चार सौ, चार सौ प्लस एक्स ये हो जाएगा, चार सौ प्लस एक्स हो जाएगा, ये नीचे भाग हो जाएगा। तो हम देखिए चार सौ प्लस एक्स लिखेंगे, इसके बाद चार सौ बराबर करके लिखेंगे चार सौ, चार सौ प्लस दस, चार सौ गुणे दस गुणे नौ ये हो जाएगा, और नीचे भाग हो जाएगा, तो ये बीस गुणे आठ ये हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए भाग देंगे, आठ एक कम आठ, आठ पंजे चालीस ये हो जाएगा। अब देखिए दस एक कम दस, दस दूनी बीस ये हो गया, दो एक कम दो, दो पच्चीस में पचास ये हो गया, पच्चीस में अब नौ का गुणा करेंगे, तो इधर देखिए हम लिखेंगे चार, देखो चार सौ प्लस यक्स बराबर, तो ये देख ये तीन का इधर गुणा करेंगे तो यहाँ तीन मुझे यहाँ लिखना पड़ेगा। तो देखिए क्या कह रहे थे, नौ तिरिक सत्ताईस, यहाँ सत्ताईस लिख लेते हैं, देखो पच्चीस इसको लिख लेते हैं तो नौ तिरिक सत्ताईस ये हो जाएगा। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ लिखेंगे चार सौ प्लस यक्स ये हो जाएगा बराबर पच्चीस में सत्ताईस का गुणा करेंगे, पच्चीस में सत्ताईस का गुणा करेंगे तो छः सौ पचहत्तर हो जाएगा, तो यहाँ लिख देंगे छः सौ पचहत्तर, ठीक है। अब देखिए छः सौ पचहत्तर आ गया। अब देखिए एक्स बराबर लिखेंगे, एक्स बराबर छः सौ पचहत्तर, इधर माइनस प्लस में है चार सौ, इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा चार सौ। अब इसको घटाएंगे, इसको घटाने पे आएगा दो सौ पच्चीस पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर, यही आपका उत्तर है। <coughs> इस प्रकार से इसको सॉल्व करना है, ठीक।